दोस्तों क्या आपकी कद्दू की बेल तो अच्छी चल रही है लेकिन उसमें फल जो लग रहे हैं वो सड़िया सूकर गिर जा रहे हैं तो उसका दो मे bonito है पहला कि कद्दू की बेल में nutrition की कमी यानि आप अपनी कद्दू की बेल में सही से खाद या उर्वरक वगरा नहीं दे रहे हैं जिसकी वज़े से उसमें nutrition की कमी है और आपका पौधा जो है यानि आपकी जो बेल है वो कमजोर है और उसमें इतनी ताकत नहीं है कि जो फल है उसका size वो बढ़ा कर सके इसलिए वो फल जो है वो सूकर गिर जा रहे हैं और दूसरा में कारण है जो सबसे important में कारण है वो यह है कि आपका जो कद्दू का बेल है उसमें जो फल लग रहे हैं वो सईसे pollinate नहीं हो पा रहे हैं जी हां दोस्तों कोई भी बेल वाली सबजी जो होती है उसके फल के size को बड़ा होने के लिए उसका pollinate होना बहुत जरूरी होता है तो polination कैसे होता है जो भी बेल वाली सबजी होती है उसमें दो तरह के फूल किलते हैं एक male flour और एक female flour कि तो कद्धो की बेल में भी ऐसे दो तरह के फूल किलते हैं जो female flour होती है जिसके नीचे कद्धो लगा होता है वो कदू की female flower होती है और जिसके नीचे नहीं लगा हूँआ वो male flower होता है अब ऐसे सामने देख सकते हैं कि female flower है यह इसके नीचे कदू लगा हूँआ है तो यह female flower है और यह जो आप दूसरा देख रहे हैं इसके नीचे कद्दू नहीं लगा हुआ है यानि यह मेल फ्लावर है तो कद्दू जो फीमेल फ्लावर है उसके साइस को मतलब कद्दू की साइस को बढ़ने के लिए इसका पॉलिनेट होना बहुत ज़रूरी होता है आम तोर पे जो मधुमक्यां वगेरा होती है वो यह काम करती है मतलब वो पॉलिनेशन का काम करती है लेकिन जैसे किचन गार्डन और नॉर्मल गार्डन वगेरा में इतनी जादा मधुमक्यां नहीं आती है इसलिए जो फल फूल वाला फल है वो सही से पॉलिनेट नहीं हो पाता है और वो सड़कर या सूकर गिर जाता है तो इसका मेन उ तो इसको आपको नौ से दस बजे के टाइम पर पॉलिनेट कर लेना है इसको पॉलिनेट कैसे करना है इसको पॉलिनेट करने के लिए आपको जो मेल फ्लार है यह वाला देखो जिसके नीचे कद्दू नहीं लगा हुआ है वो मेल फ्लार है उसको आपको तोड़ लेना है और ये जो आप male flower देख रहे हैं इसके बीच का जो पार्ट है इसके चारो तरफ pollen लगा होता है ये orange वाला जो पार्ट है उसमें चारो तरफ pollen लगा होता है तो successful pollination के लिए इस pollen का male flower से female flower में transfer होना जरूरी है तो जो मध्मख्यां वगएरा आती है वो यही करती है कि पहले वो male flower पर बैठती है फिर जाके वो female flower पर बैठती है जिससे कि pollen male flower से female flower में transfer हो जाता है यही चीज आप हाथ से कर सकते हैं आपको मेल फ्लार से पॉलें लेकर जो फीमेल फ्लार का जो बीच का पार्ट है उसमें आपको पॉलें को ट्रांसफर करना है उसको आप दो तीन तरीकों से कर सकते हैं ट्रांसफर तो एक तो आप इसको किसी earbird वगेरा की साहता से जैसे ये earbird यहाँ पर मैं use कर रही हूँ उसकी साहता से आपको इसके cotton के चारो तरफ आपको pollen को ऐसे लगा लेना है अब देखो ये जो orange color का यानि संत्रे color का जो pollen है वो cotton पर लग गया है और इसको आपको female flower के बीच वाले पार्ट में pollen को लगा देना है ऐसे ट्रांसफर कर देना है आप देखो मैं दुबारा करके दिखाती हूँ बहुत ही सावधानी से एकदम हलके हातों से आपको pollen को ऐसे निकालना है और निकाल कर आपको female flower में ऐसे ट्रांसफर कर देना है आप सेम चीज किसी brush वगएरा की साहता से भी कर सकते हैं जो paint brush वगएरा होता है उसकी साहता से भी आप इस pollen को male flower से female flower में ट्रांसफर कर सकते हैं और दूसरा और सबसे आसान और सबसे अच्छा तरीका यह है कि जो male flower की जो पंखुडियां है उसको आपको ऐसे तोड़ के हटा लेना है और पंखुडियों को तोड़ कर हटाने के बाद आपको pollen को ऐसे डारेक्टली ट्रांसफर कर देना है female flower में बहुत ही हलके आतों से आपको pollen को female flower के जो बीच वाला पार्ट है उसके चारो तरव ऐसे लगा देना है इसा करने से पॉलिनेशन जो है वह 100% सक्सेस्फूल हो जाएगा मतलब यह 100% इस बात के गैरिंटी होगी कि दो से तीन दिन में आप नोटिस करेंगे कि इस फल का जो साइज है वह बढ़ने लगेगा और कुछ दिन बाद आपको फल जो है वो हर्वेस्टिंग के लिए मिलने लगेगा मतलब यह जो फल है वो हर्वेस्टिंग के लाइक हो जाएगा और यह पॉलिनेट करने के 3-4 दिन बाद की अपडेट है आप देखो यह वही वाला फल है जिसको मैंने 3-4 दिन पहले पॉलिनेट करा था और आप देख सकते हैं कि 3-4 दिन में ही इसकी जो फल की जो साइज है वो अच्छी खासी बढ़ी हो गई है तो दोस्तों आप भी अपने कद्दू के फूल को हैंड पॉलिनेट जरूर किया करें खुद से पॉलिनेट करने से 100% गैरेंटी होती है कि जो फल का साइज है वो बढ़ेगा ही बढ़ेगा यानि फल सरकर या सूकर गिरेगा नहीं कद्दूर साथ कद्दूर बएल होती है व में नूट्रिशन के बहुत जरूरत पर देठे है इसलिए आप ऱप्याम उपमें नまだ यूद कूछ कि धुछनव इसलिए आज-दिल आपकर यासी जानकारी ai आपie य यूस फुल रही होगी अगर यह वीडियों पसंद आए competitive अन्तमे धन्यवाद वीडियो देखने के लिए